डॉक्टर मनोज पांडे जी के पिताजी यहाँ पर उपस्थित हैं। लायंस नायक कंवल चंद्र जी द्विवेदी जी के परिवार के लोग यहाँ उपस्थित हैं। राइफल सु, सुनील जंग मैन।
शहीदों के मज़ारों पे लगेंगे हर बरस मेले, वतन पे मिटने वालों का बाकी यही निशान होगा। छब्बीस जुलाई है, kargilvijaydiwas मनाया जा रहा है। हम लोग इस वक्त शहीद स्मारक पे खड़े हैं। मेरे पीछे आप देख सकते हैं अभी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आएंगे, इन शहीदों पे माल्यार्पण करेंगे और उसके बाद उनको श्रद्धांजलि देंगे।
और एक शहीद कहता है, मैं जा रहा हूं, मेरा इंतजार मत करना, मेरे लिए कभी भी दिल सोगवार मत करना, मेरी जुदाई तेरे दिल की आजमाइश है, इस आईने को कभी शर्मसार मत
छब्बीस जुलाई का इतिहास जो है वो kargilvijaydiwas के रूप में मनाया जा रहा है। और मेरे पीछे देख सकते हैं आप, बहुत बड़ा पंडाल लगा हुआ है और kargilvijaydiwas इस मौके पे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक, केशव प्रसाद मौर्य समेत कई दीगर नेता मौजूद रहेंगे।
हमने शहीदों और उनसे जुड़ी हुई न जाने कितनी बातें आपके साथ में साझा करने की हमारी इच्छा हो रही है।
और जो सिक्योरिटी के बंदोबस्त हैं वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। पूरी चाक चौबंद पुलिस के द्वारा बरती जा रही है। रस्सी लाए हुए हैं, मीडिया को भी रोक रखा है उस तरफ जाने के लिए, मीडिया को परमिशन नहीं है।
सोचिए कि जिन लोगों ने
और जब यहाँ पे मीडिया कर्मी जो हैं आप देख सकते हैं वो पुलिस वालों से बहस करते नज़र आ रहे हैं कि हमें उस तरफ जाने दीजिए, हमें कवर, कवरेज करना है, बहुत इम्पोर्टेंट कवरेज है।
जंग आजादी में हिस्सेदारी निभाई, उनका क्या क्या हौसला था, क्या साहस था।
लेकिन जो अधिकारी हैं उनसे तू तू मैं मैं करते हुए नज़र आ रहे हैं।
दिल से निकलेगी ना मरकर वतन की उड़ान, मेरी मिट्टी से भी खुशबुएं वफा आएगी
और जो हालात हैं वो हम आपको बता रहे हैं। काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये शहीद स्मारक जो आज यहाँ पंडाल सजा है, आप देख सकते हैं फाउंटेन आपको नज़र आ रहा होगा।
और
और जो दीगर अधिकारी हैं वो भी मुस्तैदी से यहाँ पे तैनात हैं।
वतन की आबरू का पास देखें
कुछ ही पलों में यहाँ पे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आगमन होगा और यहाँ पर वो माल्यार्पण करते हुए नज़र आएंगे, शहीदों को श्रद्धांजलि देते हुए नज़र आएंगे।
सुना है आज मक्तल में हमारा
काफ़ी अहम कारगिल का जो युद्ध था वो विजय दिवस के रूप में आज छब्बीस जुलाई को मनाया जा रहा है। मेरे पीछे देख सकते हैं आला अधिकारी मौजूद हैं, यहाँ पे भाजपा के दीगर जो नेता हैं वो भी मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे कि आज कारगिल का विजय दिवस मनाया जा रहा है, क्या उत्सुकता है उनके अंदर।
सुरेश खन्ना जी, मुकेश शर्मा जी,
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आ चुके हैं और का, kargilvijaydiwas आज मनाया जा रहा है। छब्बीस जुलाई है आज और देख सकते हैं यहाँ पे जो शहीदों की प्रतिमा है उस पर माल्यार्पण कर।
जो है वो यहाँ पर जो प्रतिमाएं हैं शहीदों की उस पर श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। उनके साथ ब्रजेश पाठक मौजूद हैं, आशुतोष टंडन मौजूद हैं, मंत्री सुरेश खन्ना मौजूद हैं, नीरज बोरा मौजूद हैं, संयुक्ता भाटिया मेयर मौजूद हैं, कई दीगर नेता जो हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। जो प्रतिमाएं हैं शहीदों की, आज छब्बीस जुलाई है, kargilvijaydiwas के रूप में मनाया जा रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्रतिमाएँ हैं उस पर श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं योगी आदित्यनाथ और उनके साथ जो दीगर नेता हैं, उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक हैं और संयुक्ता भाटिया भी हैं यहाँ पे मौजूद, मेयर। और ये श्रद्धांजलि अर्पित करने के बाद मंच से संबोधित भी करेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। और कारगिल दिवस, कारगिल kargilvijaydiwas के रूप में आज छब्बीस जुलाई का दिन मनाया जा रहा है। श्रद्धांजलि अर्पित करने के बाद अब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो हैं वो मंच की तरफ बढ़ रहे हैं। उनके साथ देख सकते हैं केशव प्रसाद मौर्य, ब्रजेश पाठक भी मौजूद हैं।
श्री शहीदों और उनके साथ माननीय
जो प्रतिमाएं थीं उस पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ समेत जो उप मुख्यमंत्री हैं उन्होंने भी श्रद्धांजलि अर्पित करी है।
ब्रजेश पाठक जी, पूर्व उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा जी, मेयर थे जिस समय वो मेयर थे उन्होंने ही आधारशिला रखी थी और समय में इस स्मृति वाटिका का निर्माण हुआ और तब से ही कारगिल दिवस मनाने की हम पुनीत परंपरा का निर्वाह करते हैं।
यहाँ पर जो प्रतिमाएं हैं kargilvijaydiwas के रूप में आज का दिन मनाया जा रहा है। काफ़ी उत्साह है, जो यहाँ की जनता है उसके अंदर भी काफ़ी उत्साह देखने को मिल रहा है। विजय दिवस के रूप में ये जो आज का दिन है वो मनाया जा रहा है। यहाँ पे काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनके अंदर भी उत्साह है काफ़ी ज़्यादा। सर, आज kargilvijaydiwas मनाया जा रहा है, क्या उत्साह है आपके अंदर?
हमारे मुख्य अतिथि और अन्य अतिथिगण का स्वागत कीजिए।
मैडम, क्या उत्साह है आज kargilvijaydiwas मनाया जा रहा है?
करतल ध्वनि से
बहुत उत्साह है आज, बहुत ज्यादा उत्साह है।
कारगिल शहीदों की प्रतिमाओं को श्रद्धांजलि अर्पित करने के बाद प्रथम नागरिक
माननीय मुख्यमंत्री सारे लोग।
आरोग्यं सुखसम्पदा शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपो ज्योतिर्नमोऽस्तु ते।
श्रीमती संयुक्ता भाटिया जी, श्री अरविंद कुमार शर्मा जी।
साज्यं वर्ति संयुक्तं वह्निनायो जितं शुभम्। सर्वकार्यं सिद्ध्यर्थं मङ्गलदीपं नमाम्यहम्। मङ्गलदीपं नमाम्यहम्।
असतो मा सद्गमय।
मङ्गलदीपं नमाम्यहम्।
और अब आप सभी से निवेदन कि अपने अपने स्थान पर खड़े हो जाएं वंदे मातरम के गायन के सम्मान में। वंदे मातरम कश्मीरी मोहल्ला गर्ल्स इंटर कॉलेज की छात्राओं द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है।
वन्दे मातरम्, वन्दे मातरम्। सुजला सुफला मलज शीतला शस्यश्यामला मातरं वन्दे मातरम्। शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनी फुल्लकुसुमित सुमित द्रुमदल शोभिनी सुहासिनी सुमधुर भाषिणी सुखदां वरदां मातरम् वन्दे मातरम् वन्दे मातरम् वन्दे मातरम्।
सपूतों के प्रति नमन करते हुए उन्हें अपनी विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित कर रहा है, जिन्होंने देश की आजादी को अक्षुण्ण रखने के लिए, भारत की एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया है। कारगिल युद्ध भी स्वतंत्र भारत का एक ऐसा युद्ध है जो भारत पर पाकिस्तान ने जबरन थोपा था। मई उन्नीस सौ निन्यानवे में ये कारगिल युद्ध प्रारंभ होता है और छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को, यानी आज ही के दिन उन्नीस सौ निन्यानवे को कारगिल युद्ध में भारत की विजय की घोषणा भी हुई थी। लेकिन इस विजय के साथ ही जहां पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान एक्सपोज हुआ था कि यह कैसे भारत के अंदर घुसपैठ करता है, कैसे इसने भारत पर युद्ध जबरन थोपा है, कैसे पूरी दुनिया के लिए पाकिस्तान अपने आप में एक सिरदर्द बना हुआ है, वही साथ ही साथ भारत के बहादुर जवानों के शौर्य पराक्रम को एक बार फिर दुनिया ने देखा। इस युद्ध में अनेक वीर सैनिकों ने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया था, जिसमें लखनऊ से captain Manoj Kumar Pandey, captain Aditya Mishra, lance Naik Kevalanand Dwivedi, rifleman Sunil Chand, major Ritesh Sharma, इन सब का नाम बड़े गर्व के साथ और बड़े सम्मान के साथ पूरा देश लेता है।
हमारे साथ एन सी सी कैडेट्स भी मौजूद हैं जो इस kargilvijaydiwas के रूप में जो आज मनाया जा रहा है, जश्न मनाया जा रहा है, उसमें शामिल थे। उनसे हम बात करेंगे क्या कुछ उत्सुकता थी और इस प्रोग्राम से देश प्रेम की जो भावना है वो और कैसे बढ़ी, आप लोगों को कैसा महसूस हुआ?
हमें बहुत अच्छा महसूस हुआ है और ऐसे और प्रोग्राम्स होने चाहिए जिससे लोगों का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा बढ़ेगा। जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना ज़्यादा उत्सुकता आएगी लोगों के मन में। और हमारे देश के लिए बहुत लोग शहीद हुए हैं, इसी से हमारे लिए बहुत गर्व की बात है।
ठीक है, आज kargilvijaydiwas मनाया जा रहा है, काफ़ी अहम रोल था उन शहीदों का कारगिल में जिनको आज सम्मानित करा गया है। उन शहीदों के परिवार को आपने देखा, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उनको सम्मानित करा है और देश प्रेम की भावनाएं आप लोगों के अंदर जा, जागी होंगी, उनको हमारे दर्शकों के साथ साझा करिए।
हमें ये देख के बहुत खुशी हुई है कि हमारे जो देश के जो भी जवान थे जो शहीद हुए, उनकी फैमिली को बुलाया गया एंड उन्हें सम्मान दिया गया। जिस तरह से हम लोग यहाँ आए एंड देखे तो हमारे मन में देश के जवानों के लिए तो अत्यधिक सम्मान ऑलरेडी पहले से ही था। एंड अब जो हम लोग देख रहे हैं कि ऐसे ऐसे एंड लखनऊ में भी बहुत सारे ऐसे लोग थे जो अभी करंट में शहीद हुए हैं, उनको बुला के आदित्यनाथ योगी जी जो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी हैं उन्होंने सम्मान दिया। एंड हम लोगों ने ये चीज़ देख के, हमें अभी यूथ है एंड हमें ये सब देख के अपने देश के लिए हम लोग लोगों को और मतलब अग्रेसिव करना चाहिए कि हमें उनको देखना है कि अगर लोग ऐसे हमारे देश के जो जवान हैं बहुत अभी तो देख रहे हैं करंट में लड़कियां भी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही हैं एंड लड़कियां भी कर रही हैं, देश के लिए बहुत सारे काम कर रही हैं। तो हमारे सर हमें ला के ये दिखाना चाह रहे थे कि देश के लिए लोग और क्या कर सकते हैं, कैसे कर रहे हैं। तो हमें और अच्छा लगा कि हम लोग एन सी सी एन एस एस के जो कैडेट्स हैं, हमें ये देख के बहुत ज़्यादा खुशी हुई है कि हम लोग जिस काम में हम लोग को आगे बढ़ाया जा रहा है, जिस तरह हम लोग को मेरे सर अजीत सर जो है प्रोग्रेसिव कर रहे हैं, तो हम यही कोशिश करेंगे कि हमारा महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण योगदान इन सब चीज़ों में रहा है। And thank you so much, जय हिंद।
योगी आदित्यनाथ ने एक पहल करी है, तेरह से पंद्रह अगस्त तक अपने घरों पे झंडा फहराने की अपील करी है, उसको कैसे देखती हैं और लोगों से क्या आप अपील करेंगे?
मैं लोगों से यही चाहूँगी कि वो हर घर में अपने तिरंगे को अपने टेरेस पे या फिर तिरंगे के साथ अपनी एक फ़ोटो, हाँ योगी आदित्यनाथ जी ने एक स्कीम भी दी थी हम लोगों को जिसके थ्रू सबको सर्टिफिकेट्स वगैरह मिल रहे हैं, तो हम लोगों को वो मिला है। एंड हम लोगों ने पूरी कोशिश की है कि हम लोग तिरंगे को घर पे एंड जो डालीगंज क्रॉसिंग है, हमारे इस सी कॉलेज ने ये सोचा है कि डालीगंज क्रॉसिंग में जाके एन सी सी और एन एस एस के जितने भी कैडेट्स हैं तो सब लोग जाके वहाँ पे तिरंगे को फहराएंगे एंड तिरंगे से पूरे डालीगंज क्रॉसिंग को हम लोग सजाएंगे। Thank you so much.
Thank you. Kargil Vijay Diwas के रूप में आज छब्बीस जुलाई का दिन मनाया गया है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शहीदों का जो परिवार है उनको सम्मानित करा है। आ, मैम क्या नाम है आपका और किस परिवार से?
मेरा बीना महक, मैं सुनील जंग, कारगिल शहीद सुनील जंग की मदर हूँ जी।
जी जी
ये उनकी सिस्टर है।
जी आप आ, कैसा लग रहा है आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आपको सम्मानित करा है और देश प्रेम की जो भावना थी उसमें काफ़ी लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। कैसा लगा आज का दिन, ये जो kargilvijaydiwas मनाया जा रहा है?
हमें तो बहुत अच्छा लगता है और हर बार जो सर हमको ऐसे इनवाइट करते हैं तो बहुत ऑनर सा फील होता है, बहुत खुशी होती है, है ना। भैया ने जो आज काम किया, जो भैया ने आज देश के लिए नाम किया, उसके लिए हमको सब जानते हैं, तो हमें बहुत खुशी होती है तहे दिल से। और हम मुख्यमंत्री सर जी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं उनका।
मुख्यमंत्री का धन्यवाद भी करा और जो सम्मानित किया गया है परिवारों को उसके लिए धन्यवाद करा। और kargilvijaydiwas का जो रूप आज मनाया जा रहा है उसमें जो प्रतिमाएं हैं आप देख सकते हैं, उनको जो है श्रद्धांजलि अर्पित करी गई है। और काफ़ी स्कूलों के बच्चे भी आए थे और यहाँ पे जो परिवार थे शहीदों के उनको सम्मानित करा गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक पहल करी है कि ये तेरह से पंद्रह अगस्त तक अपने घरों में तिरंगा फहराएं, उसको कैसे देखते
जी जी जी, वो तो करेंगे ना, क्यों नहीं करें।
और देशवासियों को क्या आप संदेश देना चाहते हैं?
अरे हम लोग अब हम हमारे हमारे बेटे लोग ने इतना कुर्बानी दिए थे, क्यों नहीं करेंगे, ये तो ज़रूर करेंगे। लेकिन मैं यहाँ के सी एम को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। उन्हें हर साल जब से सी एम आए हर साल हमें मान सम्मान इज्जत दिए, बहुत अच्छा लगता है। इससे पहले तो हमें कोई पता ही नहीं थी कौन सी एम थे, लेकिन ये सी एम ने बहुत हमें आ, मतलब मान सम्मान इज्जत देते, बहुत अच्छा लगता है।
हमारे साथ कर्नल दयाशंकर सिंह भी मौजूद, दयाशंकर दुबे भी मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे। सर, आज विजय kargilvijaydiwas के रूप में मनाया जा रहा है, क्या कैसा लग रहा है आपको और क्या संदेश रहेगा जनता को?
भारत की भारत की सम्मानित जनता को ये संदेश है कि इसी तरह से जिस तरह से आज प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री ने अपने सभी शहीदों को श्रद्धांजलि व्यक्त की है और सम्मान दिया है, मुझे लगता है ये प्रेरणा आम जनमानस को एक ऐसी प्रेरणा बन के उभरेगी जिसमें राष्ट्रभक्ति और प्रखर और प्रबल होगी। तो इसलिए जो भी आज का ये उत्सव मनाया गया है और ये राष्ट्रीय स्तर पर भी मनाया जा रहा है, पार्टियों के लेवल पर मनाया जा रहा है, जिला में मनाया जा रहा है, मुझे लगता है कि एक अनूठी पहल है और इसकी हम सबको भूरी भूरी प्रशंसा करनी चाहिए। धन्यवाद।
हमारे साथ कर्नल दयाशंकर दुबे थी, उन्होंने एक ख़ास संदेश दिया जनता को, कहा है कि अगर इस तरीके से और भी कार्यक्रम आयोजित होंगे तो जो देशभक्ति है और प्रबल होगी और देश प्रेम जो है वो और बढ़ेगा। jan sandesh times के लिए आकिब मिराज खान, लखनऊ।